इस भयंकर गर्मी में सिर्फ दो चीज़ों से इतना टेस्टी और healthy nashta बनेगा कि खाने वाले का पेट भर जाएगा पर मन नहीं। सिर्फ दो बेसिक इंग्रेडिएंट से बना, कुकिंग टाइम कम है और ये देखने में जितना टेस्टी और चटपटा दिख रहा है ना, लेकिन मजे की बात है कि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो इस गर्मी में आपको और क्या चाहिए। फिर बिना देरी चलिए इस नाश्ते को हम फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप सूजी। तो सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं। अब इसे ट्रांसफर कर देंगे हम बाउल में और इस सूजी में डालेंगे लगभग एक कप के बराबर पानी। तो देखिए सूजी पूरी ही तली पे बैठ चुकी है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो एक्स्ट्रा पानी है ना, इसे निकाल देंगे। आप चाहें तो इसे छान कर भी ले सकते हैं या बर्तन को इस तरीके से ही तिरछा करने पर यह सारा ही पानी निकल आता है। तो देखिए सूजी का सारा ही पानी निकाल दिया है। यहाँ सूजी अच्छी तरीके से भीग चुकी है, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे कि सूजी को पाँच मिनट का रेस्ट देंगे, जिससे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए और हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इस रेसिपी का सेकंड इंग्रेडिएंट यानी कि एक छोटे आलू को लिया है। यहाँ पर मैंने आधा कप सूजी ली थी, इसलिए आलू छोटा लिया है। अगर आप एक कप सूजी ले रहे हैं तो आप एक मीडियम साइज का आलू ले लें। और आलू को छीलकर हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आलू को कट करने के बाद इसे हम पानी में डाल देंगे, क्योंकि आपको पता ही है कि आलू कट करने के बाद बहुत ही जल्दी कलर चेंज कर लेता है। तो आलू को कट कर लेने के बाद अब हम लेंगे मिक्सी जार। इसमें हम डालेंगे हमारी भीगी हुई सूजी को। सूजी यहाँ बहुत ही अच्छी तरीके से फूल चुकी है। चलिए तो सूजी को डाल लेने के बाद अब हम डालेंगे कट किए हुए आलूओं को, लेकिन उस पानी को मैंने निकाल दिया है। यहाँ हमें सिर्फ आलूओं को ही डालना है। अब हम क्या करेंगे कि सूजी और आलू को बहुत ही अच्छी तरीके से ग्राइंड करके लेंगे। इसमें हम पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। यहाँ सूजी हमारी भीगी हुई है और आलूओं में भी काफ़ी मॉइस्चर होता है, तो पानी की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो देखिए बहुत ही फाइन पेस्ट बनकर यहाँ रेडी है। अगर आपको पानी लगता है तो आप इसमें एक चम्मच पानी डाल सकते हैं। ध्यान ये दें कि इसमें आलू की गांठें ना हो और बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से हो। तो चलिए अब इस बैटर में हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, साथ ही डालेंगे कुछ कड़ी पत्तों को। और यहाँ पर कड़ी पत्तों को हम बारीक बारीक कट करके डाल देंगे और इन दोनों को ही बैटर में हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब हम क्या करेंगे कि इस बैटर में हम डालेंगे आधे नींबू का रस, या यूं कहें कि एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। और आप चाहें तो नींबू की जगह अमचूर पाउडर या साइट्रिक एसिड का यूज कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो। उससे होगा ये कि हमारा नाश्ता हल्का सा खट्टा हो जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए नींबू के रस को भी इस बैटर में हमने मिक्स कर दिया है। और दूसरी तरफ तड़का पैन में एक चम्मच तेल को गर्म होने रख दिया था।
इस गर्म तेल में हम डालेंगे आधा चम्मच राई और राई को क्रैकल होने देंगे और अब इस तड़के को हम बैटर में मिक्स कर देंगे। यहाँ इस तड़के से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो इस तड़के को इस नाश्ते में जरूर लगाएं। तो यहाँ तड़का हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब नाश्ते को बनाने के लिए इधर हमने केक टिन को ले लिया है। आप चाहें तो केक टिन की जगह डिब्बे या किसी भी गहरी थाली का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम अच्छी तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। केक टिन को रेडी कर लेने के बाद चलिए अब बैटर में हम डाल देंगे इनो को। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच इनो का इस्तेमाल करा है। आप चाहें तो इनो की जगह वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ इनो को इस बैटर में हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। तो आप देखेंगे कि बैटर काफ़ी फूल चुका है। तो बस हम फटाफट से इस बैटर को इस केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे और ये काम आपको बहुत ही जल्दी करना है। तो बैटर को केक टिन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इस केक टिन को हम लेके चलते हैं गैस की ओर। इधर हमने एक छोटी सी तैयारी पहले ही कर रखी थी। कढ़ाई में दो ग्लास पानी डालकर उसमें स्टैंड डाल दिया था और इसे कवर करके इस पानी में उबाल आने दिया। और पानी जब उबलने लगे ना, तभी इस केक टिन को हम इस स्टैंड पर रख देते हैं और इसे कवर करके 12 से 15 मिनट इसे स्टीम होने देते हैं। लेकिन एक ज़रूरी बात कि बैटर में आप इनो या बेकिंग सोडा तभी मिक्स करेंगे जबकि आप स्टीमर या कढ़ाई में इस तरीके से पानी डालकर उसमें उबाल आने देंगे, क्योंकि इनो डालने से जो हमारा बैटर राइस होता है ना, तो बस फटाफट से इसे हमें स्टीम होने रखना होता है, तभी ये नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। और इधर हमने नाश्ते को 15 मिनट बाद चाकू इंसर्ट करके चेक कर लिया था। तो देखिए चाकू पर नाश्ता बिल्कुल नहीं चिपकता। तो नाश्ता एकदम रेडी है। अब नाश्ते को हम क्या करेंगे कि बाहर निकाल लेंगे और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। ठंडा करना जरूरी है, नहीं तो डिमोल्ड करते समय नाश्ता हमारा टूट सकता है। और अब इसके मनचाहे शेप्स में पीस कट कर सकते हैं। काटने से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि नाश्ता हमारा बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा बना है। इस नाश्ते में आलू का बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आता है। इसे आप आलू सूजी पाव भी कह सकते हैं। जिसे भी खिलाएंगे ना वो आपसे पूछेगा जरूर कि इसे आपने कैसे बनाया है। इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। लेकिन इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम देंगे इसमें एक स्पेशल तड़का। तो यहाँ दो चम्मच तेल को गर्म कर लिया है। अब इस तेल में हम डालेंगे तीन स्लिट करी हुई हरी मिर्चों को। इस मिर्च को भी यहाँ हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। और अब मिर्च को हम एक तरफ करने के बाद डालेंगे इसमें आधा चम्मच राई, साथ ही डालेंगे आधा चम्मच जीरा। इन दोनों को हम अच्छी तरीके से पहले क्रैकल होने देंगे। गैस की फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे और अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाले से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा चटपटा आता है। साथ ही डालेंगे आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती, बस इससे नाश्ते का कलर अच्छा आता है। गैस की फ्लेम को हम एकदम लो ही रखेंगे, नहीं तो मसाले हमारे जल सकते हैं। और अब हम हमारे नाश्ते के पीसेस को एक एक करके इसमें डाल देंगे।
थोड़ी थोड़ी देर में इसे हम टर्न कर देंगे, जिससे कि ये सभी तरफ से अच्छे तरीके से मसालों से कोट हो जाए। और हाँ फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लग रही है तो इसे एक छोटा सा लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को subscribe करें। रेसिपी थोड़ी भी यूज़फुल लगे तो इसे फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो देखिए सभी पीसेस पे मसाले अच्छी तरीके से कोट हो चुके हैं। देखिए नाश्ता हमारा देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। चलिए तो अब इसे फटाफट से हम सर्व भी कर लेते हैं। बिना दही, सोडा, फर्मेंटेशन के बहुत ही झटपट healthy nashta बनकर तैयार है। इसे हम धनिया से गार्निश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हरी चटनी से खाएं या टमाटो सॉस से, दोनों से ही काफ़ी अच्छे लगते हैं। इस तरीके से सॉफ्ट फूला फूला जब नाश्ता बनेगा तो घर के बड़े क्या बच्चे भी इस पर टूट पड़ेंगे। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नई रेसिपी के साथ।